Hello friends, welcome to It's Computer. My name is Samrat Debnath और इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक laptop जो कि आता है Acer की तरफ से। ये एक gaming laptop है और स्पेशली इसको डिज़ाइन किया गया है कि ये gaming laptop हो और साथ ही साथ ये एक लाइट वेट laptop हो। तो सबसे पहले आप यहाँ पे इसका नाम देख सकते हैं, Acer Predator Triton 500 SE। तो ये एक लाइट वर्जन है gaming laptops का, पर फिर भी ये laptop काफ़ी पावरफुल है और इसमें जो स्पेसिफिकेशंस है ये वन ऑफ द लेटेस्ट है मार्केट में। तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहले स्पेसिफिकेशंस। तो इसमें आपको डेफिनेटली विंडोज़ 10 मिलेगा, इंटेल कोर आई नाइन है और इसमें एनवीडिया का GeForce RTX graphics card है और इसमें एनवीडिया जी सिंक भी है। ये काम आता है आपके जो मॉनिटर में जो गेमिंग परफॉर्मेंस जो दिखती है उसको एनहेंस करने के लिए काम आता है। और फिफ्थ जनरेशन इसका कूलिंग सिस्टम भी है जो कि असूस की तरफ से आता है। और यहाँ पे डी टी एस एक्स ये स्पेशली है ऑडियो के लिए, ऑडियो सिस्टम को एनहेंस करने के लिए ये जो है फीचर इसमें भी मतलब ये laptop में अवेलेबल है। तो जैसे कि आप थोड़ा सा और एक्स्ट्रा में जानना हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे तो खास कुछ नहीं लिखा है, जैसे कि लिखा है eleventh generation Intel core processor, ठीक है। ये जो आई नाइन प्रोसेसर है ये इलेवेंथ जनरेशन है, मतलब इंटेल की तरफ से आने वाला लेटेस्ट और one of the powerful processor i nine ये आपको इस laptop में मिल जाएगा। और साथ ही साथ GeForce RTX thirty series graphics card, जो कि graphics card है ये जो इसमें लगाया गया है थर्टी सीरीज़, ये one of the latest and one of the powerful graphics card है मार्केट में अब तक, ठीक है। तो आपको इसमें प्रोसेसर और graphics card दोनों के बारे में ही सोचने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये दोनों ही बहुत ही पावरफुल है, ठीक है। ये आप एक बैक लुक देख सकते हो इस laptop का। और आगे देख लेते हैं, यहाँ पे जैसे कि लिखा था विंडोज़ 10, विंडोज़ 10 होम यहाँ पे दिया हुआ है। आई होप अगर इसमें विंडोज़ 10 प्रो होता तो ज़्यादा बढ़िया रहता, पर विंडोज़ 10 होम भी चलेगा। और जैसे कि बताया था eleventh generation core i nine इसमें मिलेगा, one of the powerful processor है इंटेल की तरफ से। और GeForce RTX thirty eighty one of the powerful graphics card from Nvidia. और साथ ही साथ आपको मिलेगा यहाँ पे sixty four G B RAM with D D R four thirty two hundred megahertz. तो जैसे कि आपको पता ही होगा कि गेम वगैरह खेलने के लिए आपको मिनिमम सिक्सटीन जी बी रैम तो चाहिए अगर आपको टेन एटी पी में एक बढ़िया क्वालिटी में गेम खेलनी हो तो। पर इस laptop में आपको सिक्सटी फोर जी बी का रैम मिलेगा। इसका मतलब आप आराम से टू के या फिर फोर के गेम भी खेल सकते हो। ये काफ़ी अच्छी बात है इस laptop में। और साथ ही साथ आपको यहाँ पे मिलेगा फोर टेराबाइट का P C I E gen four S S D, मतलब फोर टेराबाइट। आप चाहो तो मतलब फोर टेराबाइट में आपको पता ही होगा कितनी सारी गेम स्टोर हो सकती है, कितनी सारी आपको वीडियो स्टोर हो सकते हैं, आपको कंटेंट क्रिएशन करना है, आप यूट्यूबर हो तो आपको पता ही होगा कितने सारे वीडियोस हमको स्टोर करने रहते हैं। तो आराम से आप इसमें मतलब फोर टेराबाइट में एसएसडी में आराम से स्टोर कर सकते हो। और एसएसडी का फ़ायदा ये भी है कि उसमें आपको अच्छी स्पीड मिल जाएगी कंपेयर टू हार्ड ड्राइव। और इसमें आपको मिलेगा 5.0 गीगाहर्ट्ज़ की टर्बो स्पीड, मतलब जो प्रोसेसर है वो 5.0 गीगाहर्ट्ज़ तक जा सकता है, ये काफ़ी अच्छी बात है। और आपको 8 कोर्स मिलेगा प्रोसेसर में विथ 16 थ्रेड्स। आगे बढ़े तो यहाँ पर जैसे कि लिखा हुआ था Nvidia R T X thirty series आपको मिल जाएगी। यहाँ पे कुछ ग्राफिक्स वगैरह है और यहाँ पे आपको ये ये फीचर्स मिलेंगे इस ग्राफिक्स कार्ड के अंदर, जैसे कि यहाँ पे डायनेमिक बूस्ट 2.0 है, Nvidia D L S S, ये एक नया फीचर है। इसमें आपको जो गेमिंग की जो डिटेलिंग है वो एनहेंस होके मिलती है, तो ये वाला फीचर भी है इस ग्राफिक्स कार्ड में, तो आपको इसका, इसका मतलब laptop में ये वाला फीचर मिल जाएगा। और आगे की बात करें तो fifth generation Aeroblade three D technology वाला फ़ैन है जो कि असूस ने इंट्रोड्यूस किया था सबसे पहले, और असूस से ही लेके वो फ़ैन की टेक्नोलॉजी इन्होंने अपने laptop में यूज़ की है। इससे जो कूलिंग सिस्टम है वो एनहेंस हो जाएगा और टेन टू ट्वेंटी परसेंट जो कूलिंग है वो बढ़ जाएगी आपके laptop में। तो इस जितना कूलिंग ज़्यादा होगा उतना ही आपका laptop ठंडा होगा, इसका मतलब परफॉर्मेंस ज़्यादा होगी, ठीक है। तो ये एक अच्छी बात है, प्लस पॉइंट है। और यहाँ पे ग्राफिक्स देख सकते हो आप, जैसे कि ये जो फ़ैन है ये कैसे कूल डाउन करता है पूरे सिस्टम को। और इसमें है आपका 16 इंच का display with sixteen raise to ten. अब 16 रेस टू टेन का डिस्प्ले दे दिया है, इसका मतलब क्या है कि इसको आप कंटेंट क्रिएशन के लिए भी यूज़ कर सकते हो, like video editing and photo editing. और यहाँ पे आपको Q W Q X G A वाली जो स्क्रीन है वो मिल जाएगी। इससे आपको जो पिक्चर क्वालिटी है वो बहुत ही बहुत ही एक्यूरेट और बहुत ही बढ़िया मिलने वाली है। और साथ ही साथ आपको यहाँ पे मिलेगा 240 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले विथ 3 मिली सेकेंड्स का रिस्पॉन्स टाइम। 240 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले, इसका मतलब क्या है कि आपको अगर गेम खेलना हो तो आप 240 हर्ट्ज़ तक इस laptop को पुश कर सकते हो गेम खेलने के लिए। और साथ ही साथ इस डिस्प्ले में आपको मिलेगा एनवीडिया जी सिंक। इसका मतलब क्या होता है कि अगर आपको laptop में अगर आप गेम खेल रहे हो तो उसमें काफ़ी बार क्या होता है कि जो मॉनिटर है और जो जीपीयू है वो काफ़ी बार सिंक्रोनाइज नहीं हो पाते, इसकी वजह से जो पिक्चर क्वालिटी है उसमें थोड़ी डिस्टर्बेंस हो जाती है। तो उसी डिस्टर्बेंस को रोकने के लिए ये एनवीडिया जी सिंक वाली टेक्नोलॉजी है, ये काम आती है। तो ये एक काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ पे है एनवीडिया ऑप्टिमस टेक्नोलॉजी, यहाँ पे आप देख सकते हो इंटीग्रेटेड जीपीयू और जीपीयू को कैसे मिला के एक बढ़िया से बढ़िया परफॉर्मेंस आप निकाल सकते हो।
आगे निकले तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसका फॉर्म फैक्टर है 19.9 mm, 12 घंटे की आपको बैटरी लाइफ मिल जाएगी। एक gaming laptop में 12 आवर्स की बैटरी लाइफ, ये एक काफ़ी अच्छी बात है। ज़्यादातर लैपटॉप्स में इतनी अच्छी बैटरी लाइफ नहीं होती, मतलब खास करके gaming laptops में, पर इसमें है। इसको आप चाहो तो बाहर भी ले जा सकते हो, क्योंकि ज़्यादातर gaming laptops जो है वो हैवी होते हैं और उन्हें बाहर ले जाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। पर ये laptop क्वाइट लाइट है और इसको आप बाहर ले जा सकते हो। और यहाँ पे आप देख सकते हो 87% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है, मतलब इसका जो बेजललेस डिज़ाइन है वो काफ़ी अच्छा है दिखने में। और ये एक है इंटेल किलर सिस्टम। अब ये एक प्रोसेसर है, एक चिप है आप इसे कह सकते हो, जिससे आपकी इंटरनेट कनेक्टिविटी एनहेंस हो जाती है। यहाँ पे देख सकते हो आप ये A X one six five zero ये वाईफाई के लिए है और यहाँ पे E three one zero zero ये इथरनेट के लिए है। स्पेशल चिप्स इंस्टॉल की गई है इस laptop के अंदर, जिससे आपको इंटरनेट की स्पीड एनहेंस होकर मिलेगी, ताकि आप गेमिंग लाइव स्ट्रीमिंग जो आप यूट्यूब पे करते हो वो आप और भी अच्छे से कर सको। तो ये एक काफ़ी अच्छी बात है। डिटेलिंग वगैरह आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। और ये भी दिखाया गया है यहाँ पे D D X sound system है इस laptop में। laptop के नीचे या फिर laptop के ऊपर को स्पीकर लगाया गया है, मे बी नीचे या फिर ऊपर है। और इस साउंड सिस्टम के साथ आपको जो ऑडियो है वो आप बिना हेडफोन की भी काफ़ी अच्छे से सुन सकते हो। आगे बात करें तो यहाँ पे आप ये पोर्ट्स की कनेक्टिविटी देख सकते हो। यहाँ पे यहाँ पे ये आपका ऑडियो है, ये थंडरबोल्ट है, यहाँ पे एच डी एम आई है, यहाँ पे कार्ड वाला है, इंटरनेट इंटरनेट है और यहाँ पे चार्जिंग वाला है। तो सारी चीज़ें ऑलमोस्ट बेस्ट है, इस पर तो देखने वाली कोई ज़रूरत है नहीं। और यहाँ पे आपको एक इंटरफेस मिल जाएगा इस laptop के अंदर, सॉफ्टवेयर है जिससे आप ये जो ओवरक्लॉकिंग है या फ़ैन कंट्रोल है वो सब कंट्रोल कर सकते हो। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, ज़्यादातर लैपटॉप्स में नहीं होता ये, पर इसमें है। और काफ़ी सारी यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी हुई है और ये हो गया पेज ख़त्म। सो ऑल अराउंड मैंने जितना भी इस laptop को देखा, ये one of the best laptop है आपके लिए, अगर आपको लाइट वेट और एक gaming laptop चाहिए हो तो। और ये मैं आपको बता दूँ कि इस laptop के ऊपर मैंने डिटेल में एक आर्टिकल लिखा हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हो। ये पूरी स्पेसिफिकेशंस पूरी एक जगह पे है। और यहाँ पे डिटेलिंग में अगर आपको पढ़ना हो प्रोसेसर के बारे में, इस इस laptop के स्पेसिफिकली graphics कार्ड के बारे में, मेमोरी के बारे में, स्टोरेज के बारे में, फिर जितनी भी चीज़ें हैं इसमें डिटेलिंग में मैंने हर चीज़ देके रखी हुई है। तो अगर आपको ये सब पढ़ना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है इस पेज का, तो आप डायरेक्टली वहाँ पे जाके देख सकते हो। तो फाइनली मैं अपना ओपिनियन दूँ तो अगर आपको एक लाइट वेट और एक पावरफुल laptop चाहिए तो आप इस laptop के साथ डेफिनेटली जा सकते हो। ये वन ऑफ द पावरफुल और one of the lightest gaming laptop है मार्केट में। हाँ, थोड़ा महंगा हो सकता है, पर आप इसमें डेफिनेटली जा सकते हो।
सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही था। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। So this is Sam signing off It's Computer.